हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज की नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में। देखिए, Indian Contract Act 1872 के अंदर कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट से हमारा चैप्टर नंबर थ्री डील करता है। इसमें हमारे सेक्शन आते हैं थर्टी वन से लेकर थर्टी सिक्स तक। ये जो सारे सेक्शन हैं हमें ये बताते हैं कि एक इवेंट की हैपनिंग पे या नॉन हैपनिंग पे जो एग्रीमेंट किया जाता है, जो कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है, वो कॉन्ट्रैक्ट कैसे डील होंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें ये समझना चाहिए कि कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट होते क्या हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट वो होते हैं जो कि एक इवेंट की हैपनिंग या नॉन हैपनिंग के लिए किए जाते हैं, उसे हम कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। जैसे कि आप एक एग्जाम्पल से समझिएगा इस बात को कि एक बिल्डर ने एक इंसान के साथ, एक पर्सन के साथ एग्रीमेंट किया कि मैं आपकी बिल्डिंग बनाकर दूंगा। उसने बिल्डिंग बनाकर देने के लिए ये एग्रीमेंट किया कि अगर मुझे परमिशन मिलती है बिल्डिंग यहाँ बनाने की तो मैं यहाँ पर आपके लिए बिल्डिंग बना दूंगा। और ये क्या हुआ, एक कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट हो गया। किस चीज़ की हैपनिंग के लिए? एग्रीमेंट मिलने के लिए, मतलब परमिशन मिलने की हैपनिंग या नॉन हैपनिंग पे। अगर परमिशन मिलती है तो तो वो कॉन्ट्रैक्ट फुलफिल हो जाएगा, वो बिल्डिंग बना देगा। अगर वहाँ उससे परमिशन नहीं मिलती बिल्डिंग बनाने की तो वो एक बिल्डिंग अपनी नहीं बना पाएगा, वो सर्विस नहीं दे पाएगा। तो वो एग्रीमेंट क्या हो जाएगा, वो कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट जो है वो वॉइड हो जाएगा। तो इसमें हमें बात जो समझनी है वो यही है कि जो कंटीजेंट कॉन्ट्रैक्ट है वो एक हैपनिंग या नॉन हैपनिंग इवेंट के लिए होना चाहिए। अब इसके अंदर हमें जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स जो हैं, इसके फीचर्स हैं, वो समझने के लिए हमें एक तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये कि ये सेक्शन नंबर टेन की फुलफिलमेंट करे, यानी कि जो हमारी लीगल कंडीशंस हैं कि वो माइनर ना हो, मेजर हो, साउंड माइंड हो, उसमें कोई एग्रीमेंट हो, कोई कंसिडरेशन इन्वॉल्व हो और उसमें कोई भी इलीगैलिटी ना हो। इन कुछ बातें हैं, ये सेक्शन टेन आप पढ़ेंगे, मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, उसको आप वीडियो चाहे तो वीडियो भी सुन सकते हैं, उससे आपको टोटली कॉन्सेप्ट उसका क्लियर हो जाएगा। और दूसरी बात क्या है कि जो इसकी एनफोर्सेबिलिटी है वो हैपनिंग ऑफ इवेंट के बेस पे होनी चाहिए, ठीक है, या फिर नॉन हैपनिंग ऑफ इवेंट के बेस पे, हैपनिंग या नॉन हैपनिंग। और जो इसकी कंडीशन है वो पॉजिटिव या नेगेटिव किसी भी वे से हो सकती है, यानी कि ये भी कहा जा सकता है कि वो अगर एक्ट ना हुआ तो ये एक्ट कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा, या फिर ये भी कहा जा सकता है कि अगर वो एक्ट हुआ तो ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा। तो ये कुछ इसके फीचर्स थे। अब हम बात करते हैं सेक्शन नंबर थर्टी वन की। सेक्शन थर्टी वन आप बेरेट में प्लीज़ ओपन कीजिएगा और ध्यान से समझ लीजिएगा इसको, बहुत ही इंटरेस्टिंग और ईजी टॉपिक है। सबसे पहला सेक्शन थर्टी वन contingent contract, इसकी ये डेफिनेशन प्रोवाइड करता है सेक्शन नंबर थर्टी वन। क्या बोलते हैं ये, a contingent contract is a contract to do और not to do something if some event collateral to such contract does not does और डज नॉट हैपन।
यानी कि एक हैपनिंग ऑफ इवेंट के बारे में यहाँ पर बात कर दी कि अगर एक कॉन्ट्रैक्ट आपने ऐसा किया है जहाँ एक एक्ट जो है या तो वो हो जाए या वो ना हो, ऐसा कोई भी कंडीशन डालकर अगर एग्रीमेंट किया है तो वो एक Contingent Contract कहलाएगा। इस बात से हमें यहाँ पर क्लियर कर दिया बहुत ही ईजीली। इसकी इलस्ट्रेशन भी देखिए बहुत ही आसान है कि A contract to pay B ten thousand if B house is burnt, यानी कि वो कहता है कि ए को मैं तुम्हें दस हज़ार रुपये दूंगा अगर बी के घर में आग लग गई। तो बी के घर में आग लग गई तो दस हज़ार मिल जाएगा, नहीं लगी तो बी को दस हज़ार नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अब, अब आते हैं हम हमारा अगला सेक्शन, सेक्शन नंबर थर्टी टू पे। सेक्शन नंबर थर्टी टू है, इसकी बेरा ट्रेडिंग लेंगे, enforcement of contract contingent on event happening. जैसा कि मैंने आपको फीचर्स में बताया था कि पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट दोनों हो सकते हैं, तो यहाँ पर उसी के बारे में बात करी गई है, यानी कि हैपनिंग ऑफ इवेंट, यानी कि पॉजिटिव एस्पेक्ट कि अगर ये एक्ट हुआ तो ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा। देखिए बेरेट को रीड करेंगे इसका, contingent contract to do और not to do anything is an uncertain feature, event happening cannot be enforced by law unless and until that event has happened. If the event become impossible, such contracts become void. जैसे कि मैंने आपको बताया, वही एक्सप्लेनेशन हमारी इसमें क्लियर कर रही है कि आपने प्री कंडीशन लगा दी एक एग्रीमेंट के अंदर कि अगर ये हैपन होता है इवेंट और तो इसके अगर ये हैपन होता है तो ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाएगा, अगर नहीं होता तो ये एग्रीमेंट जो कॉन्ट्रैक्ट है ये वॉइड हो जाएगा, वॉइड डिक्लेयर रहेगा। लेकिन इसके अंदर जो एक मेन बात है, इसमें आप लिख लीजिएगा नोट्स में कि ये इसमें टाइम लिमिट स्पेसिफाइड नहीं है, यानी कि ये टाइम लिमिट नहीं है इसमें, ये सिर्फ इवेंट की हैपनिंग पर है। ठीक है, तो अब हम आते हैं सेक्शन नंबर थर्टी थ्री पर। अगला सेक्शन, सेक्शन थर्टी थ्री बोलता है enforcement of contract contingent to an event not happening, यानी कि पीछे हमने अभी बात करी थर्टी टू में किसकी, हैपनिंग ऑफ इवेंट की, यहाँ थर्टी थ्री में हम किसकी बात कर रहे हैं, नॉन हैपनिंग ऑफ इवेंट की, यानी कि प्री कंडीशन ऐसी है कि अगर ये एक्ट ना हुआ तो आपको ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाएगा। अच्छा, तो इसका एक एग्जांपल लेते हैं कि मान लीजिए कि एक एग्रीमेंट होता है कि अगर ये शिप नहीं आई तो मैं ये तुम्हारे नाम पे घर ट्रांसफर कर दूंगा, अगर ये शिप नहीं आई तो करूंगा, आ गई तो नहीं करूंगा, सिंपल सी बात। ठीक है, तो अब हम आते हैं सेक्शन नंबर थर्टी फाइव पर। देखिए जो सेक्शन नंबर थर्टी फाइव है ये हमारा थर्टी थ्री और थर्टी, थर्टी टू और थर्टी थ्री से रिलेटेड है। तो थर्टी टू और थर्टी थ्री में हमारी क्या बात थी, हैपनिंग और नॉन हैपनिंग ऑफ इवेंट के बारे में, लेकिन वहां टाइम पीरियड स्पेसिफाइड नहीं था। लेकिन अब क्या हो गया, सेक्शन नंबर थर्टी फाइव में टाइम पीरियड स्पेसिफाइड है, यानी कि एक इवेंट के लिए टाइम पीरियड दे दिया कि आपका अगर ये इवेंट इस टाइम पीरियड के अंदर होता है तो ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। देखिए इसका एग्जाम्पल हम समझते हैं।
कि अब ये लगा लीजिए कि एक इंसान दूसरे को बोलता है कि अगर आप मुझसे एक साल के अंदर अंदर शादी करेंगे तो मैं आपको पैसे दूंगा, ठीक है। तो अगर आप वहाँ शादी नहीं करते हैं उस इंसान से एक साल के अंदर, तो वो एक एग्रीमेंट एनफोर्सेबल नहीं होगा, क्योंकि वो एक साल के अंदर हैपन नहीं होता है। और दूसरी बात जो आती है हमारी नॉन हैपनिंग केस में, ठीक है, तो नॉन हैपनिंग के लिए हमारा इलस्ट्रेशन जो है इसके अंदर वो बी गिवन है, जिसमें कि ये लिखा गया है कि ए प्रॉमिस करता है बी से दस हज़ार रुपये देने के लिए अगर शिप एक साल के अंदर अंदर रिटर्न नहीं आती है। तो ये कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट के बारे में सेक्शन नंबर 35 भी हमें क्लियर करता है। बेसिकली सेम बात है 32, 33 और 35 में, लेकिन मेजर डिफरेंस क्या आता है यहाँ पर 32 और 33 सेक्शन में, 32, 33 में टाइम पीरियड नहीं था, बस एक एग्रीमेंट हो गया कि होगा तो ये काम हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। कितने टाइम में नहीं लिखा, एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल मेंशन ही नहीं है, तो मतलब लॉन्ग टर्म के लिए है। लेकिन जहां पर सेक्शन 35 में टाइम पीरियड स्पेसिफाई कर दिया, मान लीजिए एक महीना, दस दिन, एक साल, दो साल, तो उसके लिए क्या होगा, सेक्शन 35 अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा मेजर डिफरेंस निकलता है यहाँ से। अब हम बात करते हैं सेक्शन नंबर 36 की। देखिए जो सेक्शन नंबर 36 है ये हमारी कुछ डिफरेंट बात करता है। ये बोलता है agreement contingent on impossible event void. इसे हम बेरेट की रीडिंग देंगे एक बार, फिर हम इसको समझ लेंगे। Contingent agreement to do or not to do anything if an impossible event happens are void, whether the impossibility of the event is known or not known to the party to the agreement at the time when it was made. यानी कि एक ऐसा एग्रीमेंट जिसकी हैपनिंग या नॉन हैपनिंग हो ही नहीं सकती, ठीक है। एक एग्रीमेंट ऐसा कर लिया जिससे आप कह तो रहे हैं कि अगर ये हो गया तो कर देंगे, लेकिन वो इम्पॉसिबल है, तो वो जो एग्रीमेंट है वो 36 ये कहता है कि वो वॉइड डिक्लेयर होगा। थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही होगी, एग्जाम्पल से मैं आपको इस बात को क्लियर कर देता हूँ। मान लीजिए एक इंसान दूसरे इंसान से एग्रीमेंट करता है कि दो स्ट्रेट लाइन है कि जिस दिन ये दोनों स्ट्रेट लाइन मिल गई मैं उस दिन आपको एक करोड़ रुपए दूंगा। तो क्या ये पॉसिबल है कि दो स्ट्रेट लाइन मिल जाएं? बिल्कुल भी नहीं। तो वो एक इम्पॉसिबल इवेंट है। तो सेक्शन 36 के अकॉर्डिंग वो एक वॉइड एग्रीमेंट हो जाएगा। यानी कि अगर आपका एग्रीमेंट ऐसा है कि जिस, जिस एक्ट का होना इम्पॉसिबल है, जो हो ही नहीं सकता, तो वो एक वॉइड डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आप केस नहीं कर सकते। ये हुआ हमारा सेक्शन 36 यहां से क्लियर। अब हम आते हैं हमारा जो सेक्शन हमने छोड़ दिया था सेक्शन नंबर 34 पर। देखिए सेक्शन 34 हमारी डिफरेंट बात करता है।
यहां बोलता है contingency in the act of a person, जहां एक पर्सन की बात होती है। बेरेट रीड करेंगे, when event on which contract is contingent to be deemed impossible if it is it is the future conduct of a living person, कि जहां वो डीम्ड है कि वो इम्पॉसिबल है, लेकिन किस बात के लिए कि अगर वो एक इंसान के लिविंग पर्सन की बात करते हैं, उसके इंसान के एक्ट की बात करते हैं। देखिए इसकी हम बेरेट की रीडिंग ले लेते हैं एक बार, फिर हमें थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। If the future event on which a contract is contingent, if, if the future event on which a contract is contingent is the way in which person will act, person will act at, act at an unspecified time, the event shall be considered to become impossible when such person does anything which render it impossible, then he should so act within any defined time or otherwise than under further contingencies. यानी कि देखिए ये हमारा सेक्शन क्या बोलता है कि जहां एक इंसान का एक्ट ऐसा है जो कि अभी तो इम्पॉसिबल है और वो फ्यूचर में लग रहा है कि पॉसिबल हो भी सकता है, तो हम उसे इम्पॉसिबल कंसिडर कर लेंगे। इसका एक इलस्ट्रेशन दिया हुआ है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है हमें वो। देखिए ये कहते हैं कि ए एग्री करता है बी से कि अगर तुम सी से शादी कर लोगे तो मैं तुम्हें पैसे दूंगा। अब सी क्या करता है, सी डी से शादी कर लेता है। तो सी और डी की जो शादी हुई है उसके बीच में क्या होता है, ये पॉसिबिलिटी है कि डी की बाद में डेथ हो जाए, तो पॉसिबल है कि सी बाद में बी से शादी कर ले। तो वो क्या हुआ, वो एक फ्यूचर इवेंट हो गया जो कि इम्पॉसिबल है, आप उसके लिए प्रेडिक्शन कर नहीं सकते। तो जहां आप उसकी प्रेडिक्शन नहीं कर सकते तो सेक्शन 34 बोलता है कि वो इम्पॉसिबल एग्रीमेंट के अंदर हम उसको ले लेंगे। तो यहां से हमारा सेक्शन 34 भी क्लियर होता है। आई होप कि आपको ये जो मैंने सेक्शन बताया है 31, 32, 33, 34, 35, 36, ये छह के छह सेक्शन कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट्स के डील करते हैं। उम्मीद करता हूं कि यहां से आप ये, आपको ये दोनों क्लियर हो गए होंगे। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आपको मेरी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you so much, bye bye, take care.